आपसे मेरा एक क्रिब है। आपने एक बात कही है, कई बार कही है कि पर्सनल लाइफ हो, घर हो, दफ्तर हो, बाहर हो, पर्सोना एक ही होना चाहिए, दो नहीं होना चाहिए। तो जब मैं पहली बार आपसे मुंबई में मिला तो आप तरुण गोगोई बीमार थे और आपने हफ्तों महीनों उनकी सेवा में वहीं कैंप करते रहे। आपको ज़्यादातर लोग एक विनम्र सौम्य रूप में जानते हैं, लेकिन आजकल जो नए लोग आपको इंट्रोड्यूस हो रहे हैं वो आपको बहुत ही अग्रेसिव, बहुत ही रफ टफ व्यक्ति के रूप में जानते हैं।
नहीं नहीं नहीं, पहला बात यही है, पॉलिटिक्स में आप कोई अपना व्यूज रखने के लिए you have to be aggressive, but personal life में आप एग्रेसिव नहीं हो सकते हैं, because you are not king, you are one among the people. जब आपने गोगोई जी का नाम बोला, इसलिए मैंने आपको, आपको मैंने जब मुंबई में मिला था, उनका सर्जरी हुआ था, हार्ट का सर्जरी, आई थिंक हम लोग तीन दिन तक सोआ भी नहीं था, उधर ही हम लोग पड़ा रहा हॉस्पिटल का बाहर, because that kind of personal relation we had. But एक जब, जब वो सीएम नहीं था, अभी का बात बोल रहा हूं, and by that time I become the chief minister, and that point of time I was health minister. Gogoi ji का कोविड हुआ और गोगोई जी मेडिकल कॉलेज में दाखिला हुआ for Covid treatment. And you know that Covid का समय तो लोगों को मास्क लेना, ड्रेस लेना और कोविड पेशेंट का पास तो जाना ही संभव नहीं था। वो समय में भी गोगोई जी अपना बिस्तर में था कोविड वार्ड में, और मैं कोविड वार्ड का अंदर में था। Surgery things was much before, that was the incident of 2011. But अभी जब 2020 में और बाद में जब गोगोई जी का वो बीमार का बातें हुआ, कोविड हुआ, मैं गोगोई जी का चैम्बर, गोगोई जी का बेड का साथ था, and I used to meet him every alternate day. मैं आता था काम से, तुरंत मैं, अ, अपना जो डॉक्टर वाला ड्रेस पहन लेता था, although I am a not doctor, but पूरा अपने आप को, हाँ, बट अपने आप को पूरा ग्लव्स वगैरह पहन के I used to go to his room and we used to talk for hour.
But you, you have been a health worker, you have focused a lot on health.
By that time I I am in BJP, is in Congress. और वो मुझको सलाह देता था कि हिमंत ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, एनसीसी लोगों को बुला लो, मास्क नहीं पहनता तो तुम लोग फाइन मत करो पुलिस से, एनसीसी से फाइन करवा दो। So like that kind of discussion we used to have inside COVID ward.
सो Assam का कोई पॉलिटिशियन से मेरा झगड़ा नहीं है। विपक्ष, अपोजिशन, रूलिंग, सबका घर में मैं जाता हूँ, सब, सब मेरा घर में आते हैं। और we have created a very very favourable political climax in Assam. आप असम में ही देखेगा, कोई भी सरकार आते हैं, कोई भी आते हैं, रूलिंग अपोजिशन, हम लोग we live like a family.
बिल्कुल। तो, लास्ट क्वेश्चन, बिल्कुल सुपर लास्ट क्वेश्चन, आपने कहा है कि बहुत सारे कांग्रेसी BJP ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आपने जरूर एक लिस्ट बनाई होगी, उसमें गौरव का नाम है ऊपर में?
देखिए, मेरा लगता है कि Gaurav Gogoi BJP में सरवाइव नहीं कर पाएगा। इसलिए जो भी मेरा जो मानना है, और if I am I prove wrong I will be happy, जो एक Congress का जो फ्यूडल लॉर्ड्स है या लॉर्ड्स था, उनका जो कल्चर है, they have seen a culture in their home which is alien to the culture of BJP. तो इसीलिए यहाँ में आके ज्वाइन करके अपने आप को बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन करना पड़ेगा। मेरे लिए प्रॉब्लम नहीं हुआ because my father was not a politician. Now ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है कई लोग कर पाते हैं, ये भी नहीं है कि कोई नहीं कर सकता है। तो people like Gaurav Gogoi, when they have to come to BJP, they have to come for a big cultural transformation. और मैं उसको तो मैं बच्चा से जानता हूँ, so I will feel that it will be difficult for him, it will be not be very easy. घर का लोग भी कोई सारे एनजीओ एनजीओ में इन्वॉल्व है, तो ये बहुत इजी नहीं होगा। तो इसीलिए better I should not request.
चलिए, आई आई होप कि वो आपकी एडवाइस सुने और उस पर ध्यान दें।